नमस्कार, हर हर महादेव दोस्तों, मेरा नाम Aniket Seth और आप देख रहे हैं आपन बनारस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी को दशाश्वमेध भवन दिखाने वाला हूं। आज सात जुलाई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अपने वाराणसी दौरे पर इसका लोकार्पण करेंगे। वीडियो में बने रहिएगा, इससे संबंधित सारी जानकारियां मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, ये दशाश्वमेध घाट है, सामने आप देख रहे होंगे, और यहीं पर ये दशाश्वमेध भवन बनाया गया है। आइए चलते हैं, देखते हैं और भवन में क्या क्या है। आज चूँकि लोकार्पण होने वाला है, इसलिए यहाँ पर देख रहे होंगे सारी तैयारियाँ यहाँ पर चल रही है। फूलों से इसको सजाया जा रहा है। इसको बनाने का उद्देश्य यह है कि दशाश्वमेध घाट पर अब जल्द ही माँ गंगा के दर्शन के साथ ही बनारसी व्यंजनों के साथ ही बनारस से रिलेटेड और भी चीज़ों का एक ही जगह पर लुत्फ़ उठाया जा सकेगा। यह भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है, जिसको आज सात जुलाई को पीएम मोदी वाराणसी को सौंपेंगे। इस भवन में बनाई गई म्यूरल वॉल आने वाले पर्यटकों को काशी की संस्कृति और ऐतिहासिक इमारतों से रूबरू कराएगी। इस भवन को फाइनल टच दिया जा रहा है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ एक लाइन से सारी लाइटें लगाई गई हैं। रात में जब जगमगाती हैं तो इसकी खूबसूरती देखते ही बनती है। यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, यहाँ पर एक proposed Dashashwamedh Ghat redevelopment project at Varanasi, इस पर इस भवन का पूरा नक्शा दिया हुआ है। ये वी डी ए यानी वाराणसी विकास प्राधिकरण की देन है। इस योजना के कार्यदायी कंपनी के प्रोजेक्ट के अनुसार ये प्रोजेक्ट जो है लगभग अट्ठाईस दशमलव सात करोड़ का है और इसको आज कंप्लीट कर लिया जाएगा। अट्ठारह महीने में बनकर तैयार हुए इस भवन में म्यूरल वॉल के साथ ही एक सौ छियानवे दुकानें, एक रेस्टोरेंट और दो रिवर साइड ओपन रेस्टोरेंट बनाए गए हैं। इसके अलावा चौदह फूड कोर्ट भी हैं। दोस्तों, सामने आप देख रहे होंगे दस घोड़े बनाए गए हैं। आइए बताते हैं इनके बारे में। यहाँ पर दस घोड़े इसलिए बनाए गए हैं क्योंकि ये दशाश्वमेध घाट पर स्थित है और यहीं पर ब्रह्मा जी ने दस अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। यही कारण है कि दशाश्वमेध घाट इसका नाम दिया गया है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे दशाश्वमेध का पूरा परिचय दिया हुआ है।
इसको आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, दीवारों पर काशी की संस्कृति को और विरासत को दर्शाया गया है। फोटोग्राफी पॉइंट जल्द ही ये बनारस का नया फोटोग्राफी पॉइंट भी होने वाला है। दोस्तों, इसमें बनारसी पहनावा, खान पान और बनारस से रिलेटेड सभी वस्तुओं की दुकानें खोली जाएंगी। ये भी कहा जा सकता है कि ये पूरी तरह से शुरू होगा तो कोई भी पर्यटक या काशीवासी एक ही छत के नीचे बनारसी खान पान और बनारसी पहनावे की खरीदारी का लुत्फ उठा सकता है। यहाँ पर देख रहे होंगे आप लोग, चढ़ने के लिए वेंटिलेटर और सीढ़ियाँ दोनों दोनों दी गई हैं यहाँ पर। इसकी छत पर ओपन फूड कोर्ट भी बनाया गया, जहाँ से आप आ, खाना खाते हुए माँ गंगा के दर्शन कर सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस ड्रीम प्रोजेक्ट का कार्य बहुत ही कठिन था, क्योंकि ये जो जगह है ये हार्ट ऑफ the city यानी दशाश्वमेध गोदौलिया क्षेत्र से आने वाला है और गोदौलिया क्षेत्र पर दिन में बहुत ही ज़्यादा जाम रहता है। भीड़ भाड़ के चलते यहाँ पर ट्रकें जो है कच्चा माल नहीं ला पाती थी, इसीलिए रात में यहाँ पर जो भी सामान लाया जाता था वो रात में ही लाया जाता था, क्योंकि रात में इस जगह पर नो वाहनों की नो एंट्री हो जाती है। अट्ठाईस करोड़ के इस प्रोजेक्ट को लगभग अट्ठारह महीनों में कंप्लीट किया गया है। कई सालों से यहाँ पर ये जो है अर्ध अर्धनिर्मित होकर खंडार में पड़ा हुआ था। मौजूदा सरकार ने ध्यान दिया और यहाँ पर एक बड़ा व्यापार प्लाजा बनाया गया है, जो कि बहुत अच्छा प्रयास है। नीचे देख रहे हो आप लोग, अंडरग्राउंड में भी बनाया गया है। इधर भी आप लोग देख रहे होंगे दुकानें बनाई गई हैं।
ये देख रहे हैं आप लोग, इस तरफ भी सारी दुकानें बनाई गई हैं। दोस्तों अभी यहाँ कुछ काम चल रहा है, फाइनल टच दिया जा रहा है, इस वजह से मैं अभी नीचे नहीं जा सकता।
प्रतिमा भी देख सकते हैं किस प्रकार से बनाया गया है। उधर साइड में गंगा की आरती होती है दशाश्वमेध घाट की, उसको आपको दिखाता हूँ मैं। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपका दशाश्वमेध घाट पे जो आरती होता है, गंगा आरती, ये नज़ारा है। और यहाँ आपका ऊपर जाने का मार्ग है। तो अभी आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे, आज आपको पूरा दृश्य दिखाएंगे। कैसा भी लगेगा कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए चलते हैं और दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये सामने से नज़ारा, यहाँ सामने से आपको दिखाई दे रहा, यहाँ पे लिखा हुआ है दशाश्वमेध।
दोस्तों सामने आप लोग देख रहे होंगे जो लाइटें लगाई गई हैं, इसमें लाइट के साथ ही कैमरा और आग लगने के लिए, आग से बचने के लिए सुविधाएं भी दी गई हैं। एक यहाँ पर, एक इधर और एक इधर, दो इधर। चलिए दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, ऊपर यह लाइटें लगाई गई हैं और यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग कैमरे की सुविधा भी दी गई है। और इसके नीचे देख रहे होंगे आप लोग इन केस ऑफ फायर यानी अग्निशमन यंत्र यहाँ पर दिया गया है इस इस खंबे में ही। इस तरफ जो है इसी प्रोजेक्ट में चितरंजन चितरंजन पार्क को भी शामिल किया गया है, यानी इसके बनने के बाद उधर चितरंजन पार्क का जो है विस्तार सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। वाराणसी में जितने भी यात्री बनारस घूमने आते हैं वो काशी विश्वनाथ बाबा के दर्शन करने से पूर्व यहाँ दशाश्वमेध घाट पर स्नान करने ज़रूर आते हैं। स्नान और दर्शन करने के पश्चात वो यहाँ पर आकर बनारसी खान पान, बनारसी कपड़ों आदि का आनंद ले सकते हैं।
दोस्तों यहाँ देख रहे हो आप लोग, ये सीढ़ियाँ बनाई गई हैं और इधर दिव्यांगों के लिए रैंप भी बनाया गया है ऊपर चढ़ने के लिए।
और ये सामने का नज़ारा ये देख सकते हैं आप।
ये टूरिस्ट प्लाजा का यहाँ पे पूरा मैप दिया गया है और इसका मॉडल भी दिया गया है कि यहाँ पर कहाँ पर क्या चीज़ें बननी हैं। ये देख रहे हैं फर्स्ट फ्लोर का है और ये अंडरग्राउंड फ्लोर का है और ये लोअर अंडरग्राउंड फ्लोर का है। इसका देख रहे हो आप लोग, A N B consultant architect जो है इसके आशीष श्रीवास्तव हैं। यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, हर जगह कैमरे लगाए गए हैं। अभी अंदर साफ सफाई का काम चल रहा है। यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, वार्निंग में लिखा है you are under C C T V surveillance. धूम्रपान निषेध क्षेत्र है। ये अच्छा काम किया गया है। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, ऊपर जाने के लिए वेंटिलेटर दिया गया है। और इधर देख रहे हो आप लोग, लिफ्ट की सुविधा भी दी गई है। यहाँ पर सारी दुकानों के नंबर दिए गए हैं। यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, you sixteen, you thirty five इस तरह करके।